बॉलिवुड में मस्ट मस्ट गर्ल के नाम से जाने जाती रवीना टंदन जन 26 अक्टूबर सन 1974 में हुआ रवीना टंदन को नाशनल फिल्म अवार्ट से भी नवादा गया पर इनकी शुरुवात दर असल मौडलिंग असाइंग्मेंट से हुई थी रवीना उन अभिनेत्रियों में से रही जिन्होंने अपना डेब्यू किया सल्मान खान के साथ फिल्म थी पत्थर के फूल जिसकी स्क्रिप और म्यूजिक दोनों ही दंदाग थे वक्त में जरा पीछे जाएं तो पता चलता है कि रवीना टंदन की शुरुवाती पढ़ाई जमना भाई नार्सी स्कूल में हुई और उसके बाद ये मीठी भाई कॉलेज में गई कॉलेज में दो साल बिताने के बाद इन्हें मन बनाया कि अब रुख किया जाए मॉडलिंग की तरफ पर मॉडलिंग ने इन्हें इतना आकर्शत किया कि वही पेशायक सीड़ी बना इनके लिए ये फिल्मों में आएं इस मेहरानी क्या है हाला कि रभीना टंडन एक फिल्म परिवार से ही तालुक रखती हैं पितार रभी टंडन फिल्मों के डिरेक्टर रहे पर इसका इन्हें कोई खास फायदा हुआ नहीं रभीना के खुबसूरती उनका डांस उनका अभीने सभी लोगों को पसंद आ रहा था पर एक ऐसी फिल्म आई जिसने कमाल ही कर दिया फिल्मोहरा में एक गाना आया तू चीज बड़ी है मस्त मस्त इस गाने की वज़े से मस्त मस्त गर्ल का टाग इनके साथ जुड़ गया फिल्मोहरा में ही एक जबर्दस गाना था टिप टिप बरसा पानी जिसमें रविना टंडन बरसात न भीगती भी नजर आई और यह साबिद हुआ कि यह वह अभी नेत्री है जिसेंश्वल सीन्स में भी कमाल कर सकती है रविना टंडन सूपरस्टार तो बन गई बहुत सारी फिल्में भी इनके पास थी पर कुछ फिल्मों से यह ना उम्मीद हुई और यह वह वक्त था जब इन्होंने रुख किया पैरलल सिनेमा की तरफ कलपना लाजमी की फिल्म दमन में यह नजर आई इतना अच्छा अभ अनिमखर जी ने निभाया था उसके लिए रविना टंडन को भी अप्रोच किया गया था पर रविना ने इंकार कर दिया था फिल्म सत्ता में भी रविना टंडन का भी ने देखते ही बनता था फीमेल पॉलिटीशन के करदार में यह खूब जमी एक तरफ इनका फिल्म करि अब इतना विवस्ता करो नहीं जानी यह खोया खोया मौसम बवन दिवानी हो कहीं उड़ाले लायारा तुझे रिष्टा आगे बढ़ा बाच शादी तक पहुंची और 22 जनवरी सन 2004 को यह दोनों विवा के बंधन में बंद गए और उसके बाद इन्होंने बेटी राशा और बेटे रनवीर को जन दिया कुछ वक्त के लिए रविना टंडन फिल्मों से दूर रही और फिर वापसे की कभी टेलिविजन बे नजर आएं तो कभी फिल्म में यकीनन रविना टंडन जैसे खुबसूरत अभिनेतरी कोई और नहीं रही हर तरहां के करदार में यह रविना टंडन